आप सबी का सोचल मीडिया लाइफ पर मेरा नाम है आर्टी अक्रावक दोस्तों तुर्की में आज प्रले आया उसके बाद फिर से महा प्रले आया जिहां नौ घंटों के भीतर तर्की में दो बार बड़े भूकम के छटके आये जिसके बाद तर्की शहर सबीदोज हो गई मह कि मारते और तेरा सो से जादा लोगों की मौत हो चुकी है अब आखड़ा बढ़कर बंदरा सो पहुंच गया इसके अलावा तैस सो लगबग लोग खायल हुए हैं सिर्फ टर्की टर्की नहीं टर्की सीरिया ग्रीस इरान ये भूकम आसपास के कई देशों को तबहा करते चला गया और आखड़ा लगातार बढ़ते जारा है भूकम की तीवता स्केल पर साथ पॉइंट आट पहले वाले जो भारती तर्मसार सुबह सुबह आया था तरबग साड़ी तीम बजे उसके बाद शाम को फिर से चार बजे के करीब पताया जारा है कि भूकम का दूसरा बजाना हुआ काफी लोगों का नुक्सान हुआ है और प्रधानमंतुरी मोदी ने समेरना व्यक्त की थी ती परिवारों के लिए यहां तक कि टर्की के लिए रहात समक्री महया कराने की बात थी इसी बीच शाम तक NDRF की टीम भेजने का अलान कर दिया गया है प्रधानमंत प्रधानमंत्री मोदी के महासचिव की तरफ से बयान आया है इसके साथ ही मैं आपको बता दू कि टर्की का नुक्सान जो है उसमें इजाफा लगातार होते जा रहा है लगातार बढ़ते जाए सिफ टर्की टर्की का पड़ोसी देश ग्रीस सीरिया यह सब भी इससे इसके अलागा कुछ वीडियो सामने आ रहे हैं जो टुटर के माधियम से हमें मिल रहे हैं जिसमें साथ तौर पर देखा जा सकता है कि इस तरह निमारत कुछ पल में ही जमीदोस हो गई अदाना तरकी का शहर है जहां के एक वीडियो हो रहा है काफी तेजी से एक शक्स वी अधर बेक हॉस्पिटल है और वो पल भर्ग में जमीदोध हो गया और बहुत से उस हॉस्पिटल में दर्शाव वो चाइल बर्थ का हॉस्पिटल था और नवजाद कुछ बच्चों को बचाया वे गया है लेकिन यह आकड़ा दर्साद इस्तिती तुरंद की बहुत भारत ने भी देखा था यहां दोस्तों दोजार एक में 26 जनवरी की सुभा यूतोपूरा देश गर्तंद दिवस अपना क्यावनवा गर्तंद दिवस मना रहा था लेकिन गुजरात के कच और भुज ने तभाई का मनजर देखा था उसका आकड़ा आज भी जो सरकारी सब की आकड़ा सब जानते हैं जितना भयाना को मनजर था कि आज भी कच और भुज की दमीन कुछ भी सही से पैदा तक नहीं कर सकती तब से जमीन पूरी बंजर हो गई थी एक तरह से वो दोनों शहर पूरी तरह से तभाह हो गये दुबारा से उन्हें बनाने की कोशिश की गई लेकिन मजबूत कुछ रात की तरह किछ भुजव मजबूत थे और दुबारा से उठका खड़े हुए तक मैं आपको बताते हैं कम से कम 18,000 से 21,000 का आकड़ा सरकारी आकड़ों में जो मौत का आकड़ा दिखाया जाता है और वहीं कम से कम 166,000 लोग खायर बताये जात हैं कि यह कच और भुज का जो हो कम था कितनी तभाई भारत के लिए लेकर आए एक तरफ पूरा देश कर्दन दिवस के जश्में डूगा होता है लेकिन दूसरी तरफ कच और भुज में मौते ही मौते होती जा रहे तो यह वो वक्त था जब लगाता है कई दिनों तक हो गई थी इसके लिए मौन बता दू कि टर्की जिस जगह पर मौजूद है वो हमेशा ही भुकम के खत्रे के बीच रहता है वो शहर वो देश ऐसी जगह पर है एश्या और यूर्प की दोनकी में रहती हो देश ऐसी जगह पर है जहां लगातार ऐसी घटनाएं होती रहती पैली यह में तर्की में बहुत बड़ा गुकम बयाए गयर जिसमें अठारह हसार लोगों की मौते हो गई थी और उसके बाद बहुतारह ने मैं भी ऐसा ही बड़ा गुकम पाए था जब लग भगल बताय साथा कि 1 000 लोगों की मौत हुई थी 800-600 सच्छादा लोगों की मौ तरकी तरफ दूआ की तरफ से हम अपनी तरफ से सारी कोशिश करें कि नुकसान कम से कम हो लेकिन प्राकरतिक आपदा है कितना वो अपनी जर्फ से बचा पाएंगी यह भी सोचने वाली बात है इसके लावा कि भारत की तरफ से मदद के तौर पर NDR की टीम ज़ी जिए जिसमे तरफ से बात है कि भारत अपनी तरफ से दो NDR की टीम पेजर आया है सौसो जवानु की इसमें तमाम जो भी रिक्वार्मेंट है वो महिया कराए जाएगी इसके साथ ही मैं बता दूँ कि जैसे भूकम वैसे तो कुछ भूकम होते हैं जो बहुती माइक्रो कैटेडरी होती ह जो Tक के भूकम वह जिनकी तीवसा होती है वो लगभख रोजाना आते हैं कम से कम आर्थ हजार ऐसे भूकम पें जो पता नहीं चलते इसके लाबह 2.0 से 2.9 की तीवसा वाले बूकम होते हैं जो मिनी डाले जाते हैं वो भी लगभख हजार तक भूकम डेली आते हैं और पता नहीं चलते हैं रिकॉर्ड नहीं हो पाते हैं इसके लाव मैं बता दू ऐसे और भूकम पाते हैं जो लगाता है तीम से 4.1 के बीश में भूकम पाते हैं वो भी आकड़ा है उन्हें थोड़ी light category में रखा जाता है लेकिन जो भूकम त लगातार टर्की के लिए बढ़ती जारे ही यूँ कह लीजे दूसरी बात में अब बता दो तर्की जिस जगह मौझत है टर्की के इस्ट में जो हिस्सा है उस पर इस्ट अनटॉलियन प्लेट है एक के अलावा अरेवियन प्लेट की साथ जुड़ा है वही दक्षिन और दक जारेशन में घूकम कहते हैं तो यही होता है कि जैसे साथ प्लेटे हैं धर्ती के भीज़ा साथ प्लेटे हैं जब आपस में टक्राती है और बहुत ही एनरजी के साथ वह प्लेटे टक्राकर कुश होकर उपर आती है जो जमीन के ऊपर वाले लोगों के हम जैसे लोगों के के लिए वो तभाई का मंदर कर देती है जब कोने कोई प्लेट्स आपस में टकराती क्योंकि कोने सिकुड़ जाते हैं और वो कोने सिकुड़ने के बाद यह उनकी इनरजी से जो प्लेट्स टकराती है और वही हिस्सा जमीन के ऊपर आके पित्वी के लोगों के लिए तभाई करें के ख़राई है कि हो एसा ही ज़गा रहता है घड़ी जलते जलते अपतासे उबड़े लेकिन अच्क यहीं है कि तरकी जरह आ हमेशा धर्म का ख्त्रा लगातार रहता आ हम तो मीद कर ते हैं टरकी जलते जलते अपने अपना आपदा से उबरे लेकिन सचाए यही है कि टर्की जिस जगह पर मौझूद है जो प्लेट्स वहाँ पर है अनटॉलियन प्लेट है और उसके बाद अरेबियन प्लेट के साथ चुड़ा हुआ है फिर दक्षिन और दक्षिन परश्ची में आफ्रिकन प्लेट है और उसके तकड़े जटके आते हैं और जटके नहीं बिल्कुल एक भयावे मंजर पैदा करते हैं हम उमीद करते हैं टर्की जलते जल तर्की सीरिया इरान ग्रीस जलते जल इस मुसीवत से उबरे और वैसे तो नाच्टर कलामेटी इस इतनी बढ़ चुकी एक तरह से मनुष्य भी अ तर्की बहुत स्रॉंग देश है और कई बार तो नाच्टर कंडिशन ऐसे जिस जगह तर्की जैसे देश बनाएं वहां पर मुश्किले बढ़ जाती है चले दोस्तों इस गुकम से जुड़े बात में आप अगर आपकी कोई राय तो अपने दरज करा सकते हैं अगर आपको कच और भुज का वह मंजर याद आता है तो उससे जुड़ी कोई बात है तो वह भी आप अपने कमेंट आपने वीपॉंट यहां पर दरज करा सकते हैं इसके लावा कल में मैं आपसे समय से लगव खाड़े 6 बजे के बाख जो भी रीसिंग मुद्दा हो उस पर चर्चा कर कि अच्छा करगी है गूटनाइग